तो आप सबको जोहार। और यहाँ पर एक खबर निकल कर आ रही है कि पूर्वी सिंहभूम के धालभूमगढ़ में डबल मर्डर, जहाँ पर दो महिला को तलवार से काट डाला। चलिए देख लेते हैं क्या है पूरा मामला। तो पूर्वी सिंहभूम जिले में दो महिला की तलवार से काटकर हत्या कर दी गई है। एक युवक और एक बच्चा गंभीर रूप से घायल हो गया है। घटना जिले के धालभूमगढ़ थाना अंतर्गत जोनबानी पंचायत के रघुनाथ डी गांव में हुई है, जहां पर जानकारी के अनुसार रघुनाथ डी निवासी पीरू मुंडा की पत्नी दीपाली मुंडा एवं उस एवं उसकी बुआ कुल्लू मुंडा की हत्या यहां पर बगोला निवासी चुन्नू मुंडा ने घर में घुसकर तलवार से वार कर दिया। आगे बोला जा रहा है कि पीरू की पत्नी से छेड़खानी करता था यहाँ पर सुभाष मुंडा। जान बचाने के लिए भाग रहे यहाँ पर पीरू मुंडा एवं सिंधु मुंडा को भी तलवार से गंभीर रूप से घायल कर दिया। घायल पीरू मुंडा ने बताया कि चुन्नू मुंडा का पुत्र सुभाष मुंडा उसकी पत्नी से अक्सर छेड़खानी किया करता था, जिसकी वजह से 23 जनवरी को उनके बीच में मारपीट भी हुई थी। मार, मारपीट में सुभाष मुंडा घायल हो गया था। आगे बोला जा रहा है कि जमशेदपुर में इलाज कराकर लौटने के बाद सुभाष ने किया हमला। जमशेदपुर स्थित एमजीएम में इलाज कराकर 30 जनवरी को ही वह घर लौटा था। इस बीच मामले को सुलझाने के लिए गांव में बैठक भी हुई। 30 जनवरी को थाना में दोनों पक्षों के बीच समझौता हो गया था, जिसके बावजूद चुन्नू मुंडा अपने एक अन्य साथी के साथ रात 10 बजे के आसपास पीरू मुंडा के घर पहुंचा। इसके अलावा यहां पर आगे बोला जा रहा है कि दरवाजा खोलकर घर में दाखिल हुआ हमलावर सुभाष मुंडा। दरवाजे को लात मारकर खोला और यहां पर घर में दाखिल हो गया और घर में घुसकर उसने तलवार से अंधाधुंध वार किया। पीरू एवं उसका पुत्र घायल स्थिति में किसी प्रकार भागा। कुछ ही दूरी पर उसके यहाँ पर मामा का घर है, वहां जाकर वो छिप गया। आगे बोला जा रहा है कि जान बचाने के लिए भाग रही दीपाली व कुल्लू को मार डाला। घायल अवस्था में जान बचाने के लिए भाग रही दीपाली एवं कुल्लू मुंडा घर से कुछ दूरी पर जाकर गिर पड़ी और जिसके बाद यहां पर तलवार से ताबड़तोड़ हमला कर सुभाष मुंडा ने दोनों को जान से मार दिया। पुलिस ने यहां पर शवों को कब्जे में ले लिया है। चुन्नू मुंडा के छोटे पुत्रों को भी हिरासत में ले लिया गया है। अब देखते हैं कि यहाँ पर आगे पुलिस के द्वारा क्या कार्रवाई की जाएगी। जोहार।